नमस्कार आज की कच्छा में हम चर्चा कर रहे हैं HCF अर्थात मौशव HCF का फुल फॉर्म है Highest Common Factor जिसे हम हिंदी में करते हैं महत्तम समाप वर्टक तो सबसे पहले हम इस दो शब्द को समझने की कोशिस करते हैं महत्तम समाप वर्टक शब्द को तो समाप वर्टक का अगर हम संदी विछेद करें तो यह हो सकता है सम और यह अप वर्टक अप वर्टक कहते हैं Factor Group या गुननखंड और सम का अर्थवाप जानते हैं समाप और महत्तम मतलब सबसे बड़ा Highest हम दो या दो से अधिक संख्याओं का मौसा निकालते हैं और मौसा क्या होता है उन दोनों संख्याओं का उन दोनों संख्याओं में जो समान बुननखंड है तरस समझें दो या दो से अधिक संख्याओं में जो समान अपवर्तक होते हैं, समान फैक्टर होते हैं, और उनमें से जो सबसे बड़ा होता है, वो मौसर या मातम समापवर्तक कहलाता है, तो इसे पहले और अच्छी तरह से हम समझने की कोशिस करते हैं, कुछ उदारन लेते हैं, तो एक उदारन हमने लिया है, चार और चौ और का मौसर ग्याद करें तो यह कॉंसेप्ट है वास्तों में मौसर है क्या तो चार का अपवर्तक तो चार का अपवर्तक यानि किस किन-किन संख्याओं से चार में भाग लगेगा तो एक तो होगा यह एक फिर दो और यह तीसरा होगा चार और चौदा का देखते हैं इसमें भी एक तो होगा ही उसके बाद दो इसके बाद सीधी आजाएगा इसके बाद साथ आएगा और फिर आएगा चौदा तो अब हम देख रहे हैं कि चार और चौदा का समापवर्थक कौन-कौन सा है जो दोनों में है ऐसे अपवर्थक जो दोनों में है तो यहाँ देख रहे हैं एक है एक तो है उसके बाद दो है कोई और है नहीं तो यह जो चार और चौदा का समापवर्थक है इसमें जो सबसे बड़ा कौन सा है तो सबसे बड़ा यहाँ पर दो है तो यही हमारा चार और चौदा का महत्तम समापवर्थक या मौसर या HCM जो कहें वो होगा चलिए एक और उधारन लेते हैं और यहां हमने तीन संख्याएं दी है छे, दस और बारह का मौसर याद करें यह एक और उधारन निसली दिये हैं कि थोड़े सी समझ और विक्षित हो तो यहां छे का अपवर्थक करेंगे तो छे का अपवर्थक क्या होगा यानि छे में किन-किन संख्याओं से भाग लग सकता है एक, दो, तीन और छे से अब दस, तो दस में लग सकता है भाग एक से, दो से, पांच से और दस से अब बारह, बारह में एक से लगेगा, दो, तीन, चार, छे, और फिर बारह अब फिर हम देखते हैं कि इन तीनों में कौन से समापवर्थक है, जो तीनों में है यहां भी एक आकार चुटा हुआ है, आप ध्यान देगे, टाइपिंग के करम में चुट गिया है, तो छे, दस, और बारह का जो समापवर्थक है, यानि जो दोनों में अपवर्थक है, वो कौन-कौन सा है तो एक तो देखिए, एक है, और फिर ये दो है, और कोई है, नहीं, यहां तीन है, यहां भी तीन है, लेकिन ये दस के अपवर्थक में तीन नहीं है तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि 6, 10 और 12 का जो समापवर्थक है वो सिर्फ एक और दो है तो इनने से सबसे बड़ा कौन है? दो है तो यही हमारा मौसर या महत्तम समापवर्थक होगा तो आसा है कि यह concept आपको समझ में आ गया हो कि मौसर क्या होता है अब चले हम देखते हैं कि इनकी विधिया क्या है? HCF ग्यात करने की क्या विधिया है? अभी जो concept हमने देखा था तो इसमें क्या है कि इस तरह से भी हम निकाल सकते हैं लेकिन यह सर्फ छोटी संख्याओं का हम निकाल सकते हैं बड़ी संख्याओं मीलेंगी तो इस तरह से निकालना संभव नहीं है बड़ी संख्याओं या ज्यादा संख्याओं यहां तो तीन संख्याओं हमने लिए हैं चार भी हो सकती है छे भी हो सकती है तो उन इस्तितियों में निकालना मुस्किल होगा तो अब हम देख रहे हैं कि विधिया क्या-क्या है तो पहली विधिया है औभाजी गुननखंट विधी और दूसरा है भाग विधी तो चलिए एक-एक करके इन विधियों को समझते हैं कि ये विधी किस्तर से काम करता है तो पहला हमने लिया है औभाजी गुननखंड विदी तो इस विदी से एक प्रश्न हम हल करेंगे चार और दस का मौसवा ग्याद करें तो सबसे पहले चार का अवभाजी गुननखंड हो जाएगा एक गुना दो गुना दो और इसे हम लिख सकते हैं एक गुना दो का वर्ड चलिए अब दस को हम लिख सकते हैं एक गुना दो गुना पांच इसको फिर आगे फिर से लिक लिएते हैं इसके नीचे तो सिवधा होगी एक गुना दो गुना पांच अब देखिए चार और दस का सिदे हम समाप वर्ड तक निकाल रहे हैं तो यह हम देखेंगे कि इन दोनों संख्याओं का जो अभाज गुननखंड है उसमें कौमन क्या है जो दोनों में है तो हमें सिर्फ दिख रहा है एक और दो और इसमें जो सबसे बड़ा है एक और दो है तो देखिए एक है तो एक तो हमने लिख लिया गुना अब इसको देख रहे हैं दो है तो दो का घात यहां पावर दो है और दो का घात यहां एक है तो जो lowest power होता है उसी को हम लेते हैं तो lowest एक पावर वाला है तो यह हो गया दो तो यह हमारा मोहत्म संभाब वर्तक हो जारहा है दो एक बाद फिर से आसा समझ लेएं इसे तो चार का अभाजी बुरंखंड हम लिख सकते हैं एक गुना एक गुना दो तो यह हम लिखेंगे इसको 1 गुना 2 का वर्ग और 10 का अबहाजी बुन दुर्धेंड होगा एक गुना 2 गुना 5 अब हम देखेंगे कि इन दूनों में common क्या है तो 1 है, तो 1 तो हमने लिख लिया अब है 2 तो 2 में, यहाँ है 2 का घात 2 है यहां दो का घात हम एक है, कुछ नहीं है इसका मतलब एक है, तो जो lowest है उसी को हम चुनते हैं, तो यहां lowest दो का घात एक है, दो का घात एक मतलब दो है, तो यह से हम लिखते हैं, तो एक गुना दो हो गया, दो, एक और उदारन लेते हैं, 20 का आभाज 20, 25 और 30 का मौसव ग्याद करें तो 20 का आभाज गुना ठंड लेंगे तो ये होगा 1 गुना 2 गुना 2 गुना 5 तो इसे हम लिख सकते हैं 1 गुना 2 का घाद 2 गुना 5 अब 25 का आभाज गुना ठंड करेंगे तो ये होगा 1 गुना 5 गुना 5 तो ये हम इस तरह से लिख सकते हैं 1 गुना 5 का वर्ग और अब है 30 का आभाज गुना ठंड तो इसे हम लिख सकते हैं 30 का आभाज गुना ठंड जो होगा उसे हम कैसे लिख सकते हैं तो एक मिनट थोड़ा सा हाँ स्वारी मैं फिर से शुरू कर रहा हूं हाँ तीस का अब हाज गुनट खेंड होगा एक गुना दो गुना तीन गुना पांच इससे फिर से हम या पर लिख रहे हैं इसके नीचे एक के नीचे ही का जाएगा एक गुना दो गुना तीन गुना पांच अब देख रहे हैं कि इन तीनों में कॉमन क्या है तो एक तो ये एक है उसके बाद दो है नहीं, यहाँ दो है लेकिन यहाँ दो नहीं है, यहाँ दो है, तो दो तो common नहीं है, अब common क्या है, पांच है, तो यहाँ पांच है, यहाँ पांच स्क्वाइर है, और यहाँ पांच है, तो जो lowest हमारा power है, वो यहाँ पर 5 का power 8 है, और यहाँ भी 5 का power 1 है, तो जो lowest है, उसी क तो हम चुनते हैं इससे पहले वाले प्रश्ण में भी हमने देखा था तो यहां पर होगा वान इंटू फाइव यह गुना पांच वराबर पांच तो बीस पच्छीस और तीस का जो मौसा आया वह भी वह आया पांच तो यह था हमारा अभाजी गुननखन विधी तो इसमें ह लिए तो यह आपको तीन दो प्रश्ण लिए हैं तो इससे आपको समझ में आ गया होगा अब अगला विधी देखेंगे वो है भाग विधी भाग विधी में कैसे करते हैं तो भाग विधी में यहां दो प्रश्ण है पांच और पचीस का महत्तम समाप वर्तक ज्याद करें हम क्या करते हैं छोटी संख्या से जो बड़ी संख्या है उसमें भाग देते हैं तो पांच से 25 में हम भाग देते हैं तो पांच पचे 25 तो यह हमारा शेस्वल आगया सुन लिए तो यह पांच से 25 में पूरा-पूरा भाग लग दिया है तो इसलिए जो यहां पर मौसा होगा पांच और 25 का तो वह होगा पांच यह वाला पांच है जिससे भाग दे रहे हैं ठीक है अब एक और प्रश्शन लेते हैं इसमें हमने तीन शंख्याओं के लिया है पांच 15 और 20 तो जब दो से अधिक संख्याएं रहें तो पहले हम दो का हम मौसा निकालेगे ठीक है अब उस मौस और यह तीसरी संख्याओं का फिर मौसा निकालेगे चलिए से हम जब सॉल्फ करते हैं तो आपको और क्लियर होगा तो दो छोटी संख्याओं हमने लिए हैं पांच और 15 तो पांच से 15 में भाग देते हैं 5 से 15 में तो पांच की आई 15 तो पांच और 15 का जो मौसा आया वो आगया 5 तो यहां हम लिख लेते हैं 5 और 15 का मौसा आगया 5 तो हमें तो पांच 15 और 20 का निकलना है तो अब क्या करेंगे इस 5 और 20 का निकालेगे तो फिर से हम भाग देंगे पांच से 20 में यह गौर करेंगे यह जो मौसा आया है इससे हम फिर तीसनी में भाग दे रहे हैं 5 से 20 में तो पांच चो के 20 यह सेस्वल सुने आ गया तो अब जो हमारा तीनों का तीनों संख्याओं का जब हम मौसा की बात करते हैं पांच 15 और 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 20 का मौसा तो यह जो लास्ट में आया यह यह हमारा तीनों संख्याओं का मौसा यानि महत्तम समावर्तक या एस्यप हुआ अब एक और हम उडारन लेते हैं और इसमें हमने चार संख्याओं ली है तो चार संख्याओं का मौसा हम कैसे ग्याद करेंगे तो इसके लिए हम पहली दो संख्याओं का मौसा पहले ग्याद करेंगे फिर दूसरी दोनों संख्याओं का मौसा ग्याद करेंगे और फिर जो दोनों मौसा आया है उसका मौसा ग्याद करेंगे तो हमें चारों संख्याओं का मौसा मिल जाएगा तो पहले हम चार और छे का मौसा ग्याद करते हैं तो इसके लिए हम चार से छे में भाग देंगे चार से छेंगे, चार एका, चार, यह आ गया, दो, अब दो से फिर चार में देंगे हैं, यही प्रोसेस है, जब तक ये शेसफल सुनने नहीं हो जाता है, तब तक भाग देते जाते हैं, तो चार से जब छेंए हमने दिया है, तो देखिए शेसफल यहाँ पर दो आया है, तो अब शेसफल से फिर आप इस चार में भाग देंगे, तो दो दुनी चार, अब सेसफल सुन्या गया, तो चार और छेंगे, मौसा हमें 2 मिल गया है यहां लिख लेते हैं 4 और 6 का मौसा ब्राबर 2 अब 6 और 8 का हम लोग मौसा निकालेंगे सॉरी 8 और 12 का 8 और 4 और 6 का तो हमने निकाल दिया है अब 8 और 12 का निकालेंगे तो 8 से हम 12 में देंगे भाग आठ का आठ और ये आ गया चार देखिए सेसफल चार आया अब सेसफल से फिर हम आठ में भाग देगे तो चार दूनी आठ तो अब सेस्फल सुने आ गया इसका अर्थ है कि आठ और बारा का मौसा है वो चार हुआ यहां फिर लिख लेते हैं आठ और बारा का मौसा ब्राबर चार अब देखिए चार और छे का मौसा हमने दो निकाला है आठ और बारा का मौसा हमने चार निकाला है अब इन दोनों मौसा का मौसा निकालेंगे तब हमें चारों संख्याओं का मौसा यानि HCF मिलेगा तो अब क्या करेंगे कि हम दो से चार में भाग देते हैं दो दुनी चार और सेस्फल स्टोन ने आ गया तो इसलिए हमारा चार छे आठ और बारह का मौसा ब्रावर हो गया दो आसा है कि यह आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम भाग विधी से निकालते हैं अब एक और उधारन लेते हैं कि अना है कि एक और उधारन ले रहे हैं और और इसमें हम मौसा गयात कर रहे हैं अ इसमें हम स्वरी यह लैप्टॉप मेरा हैं कर जा रहा था इसलिए फोड़ा डिस्टर्ब हुआ है अब अगला जो हम प्रेशन ले रहे हैं यह ले रहे हैं पांच साथ और नो का मौसा गयात करें अब देखें यहां फिर क्या करेंगे इन दोनों का पहले लेंगे पांच और साथ का मौसा निकालेंगे पहले अर्पिर जो मौसा आएगा उससे फिर नौ का उस मौसा और नो का मौसा निकालेगे पांच से साथ में पांच का पांच और यह सेस्फल दो आया अब इस दो से फिर पांच में देंगे तो दू दूनी चार सेसफल एक आया एक से फिर हम किस में देंगे भाग दू में देंगे तो एक दूनी दो और सेसफल सुनने हो गिया तो इस तरह से पांच और साथ का जो मौसर आया वो आया एक यहां लिक लेते हैं पांच और साथ का मौसर बराबर एक ठीक है अब इस एक और नौ का मौसर तो एक से नौ में यह भाग देने के ज़रत ने इत्वी लेकिन फिर मी समझाने के लिए मैं भाग दे रहा हूँ क्योंकि जब भी एक है मौसर और कोई और संध्या है तो उसका मौसर फिर एक ही होगा तो एक नवा नौ सुनने तो यहां पर पांच साथ और नौ का महत्तम समापवर्ट तक यह हो गया एक तो आसा है कि इतने उदारनों के बाद आपको HCF की पूरी समझ आ गई होगी कि HCF यानि मौसर यानि महत्तम समापवर्ट क्या होता है और इसको निकालने की विदिया क्या है हमने उदारनों में छोटी छोटी संख्याएं इसली दिये हैं कि आपको अच्छी तरह से प्रोसेस समझ में आ जाए इन्हीं प्रोसेस से आप बड़ी संख्याओं का भी मौसर निकाल सकते हैं धन्यवाद अच्छी